नमस्कार आपके साथ मैं हूँ सुमेरा खान स्वागत है आपका सूपर प्राइम टाइम की शुरुआत करें उससे पहले आज हम आपके प्यार और भरोसे का शुक्रिया अदा करना चाहेंगे क्योंकि आपके भरोसे की ताकत से ही सूपर प्राइम टाइम आज देश का नमबर वन शो होने का पचास्वा हफता पूरा कर रहा है इसलिए आज टीवी नाइन भारतवर्ष अपने करोणों दर्शकों के परिवार के साथ देश के सूपर हिट शो सूपर प्राइम टाइम के की गोल्डन जुबली बना रहा है अंतराश्वे खबरों के देश के नमबर वन शो सूपर प्राइम टाइम ने आज भारतिये टीवी न्यूज इतिहास में नया कीरतिमान एक नया इतिहास रश्तिया है और इसकी वज़ा है आपका प्यार और आपका भरोसा आपका पसंदी जिदा सूपर प्राइम टाइम पिछले पचास हफतों से रात आट बजे नमबर वन की पुजिशन पर बरकरार है और इस टाइम बैंड में देश के दूसरे सभी चैनल्स के मुकाबले काफी आगे है इस मुकाम को हासल करने के लिए सूपर प्राइम टाइम ने कैसे आप भी बनिये इस जोर्नी का हिस्सा ब्रिगेड ने ऐसा बारुदी खलल डाला दुनिया में एक बार फिर रूस की जासूसी बेल की चर्चा है भारत वर्ष के भरोसे की मुहत पचास हफते से सूपर प्राइम टाइम नमबर वन इन सब आशंकाओं के बीच रूस की चिंता इसले भी बढ़ गई है वाट सिस्टम में जासूसी तत्वों की घुसपैट कोई नई बात नहीं तो बोट पर सीधा हमला करने की जिम्यदारी मतलब हमला भी और पुतिन को सीधा चालेंज भी अब यूक्रेन में तै कर लिया है टेलिविजन इतिहास की नई इनिक अंतराश्ट्रिय खबरों का सबसे बड़ा बुलिटन हर अंतराश्ट्रिय खबर की सच्ची ग्राउंड रिपोर्ड तीवी नाइन इस वक्त आपको रिपोर्ड कर रहा है हम ग्राउंड जीरो पर और यहां से कुछ फीट की दूडी पर TV9 भारतवर्ष दुनिया का वो पहला न्यूस चैनल है जिसने ये दावा किया कुछ घंटे बाद ZNPP में विसपोर्ट की आशंका जाहिर की जा रही है हर ग्लोबल हलचल का सटीक विशलेशन और दर्शकों के भरोसे की मुहद यही है सूपर प्राइम टाइम की ताकत और इसलिए पचास हफ्तों से बादशाहत पर करा कोई नहीं सूपर प्राइम टाइम के आसपास और आईए एक बाद फिर शुरुआत करते हैं सूपर प्राइम टाइम की और दिखाते हैं आपको वो तमाम खबरें जुसे जानने के लिए आप बेताब हैं दुनिया में क्या घट रहा है बीते 24 घंटे में पूरा युक्रेन पुतिन के प्रतिशोद की आग से धदक उठा है रूस के बॉर्डर से सटे शेहरों में लेकर पोलन के नस्दीक बसे शेहरों तक रूस ने हर दिशा में युक्रेन पर मिसाइलों की बरसात कर दी है पुतिन का क्रोध काउंटर ओफेंसिव ऑपरेशन के तहट मकीव का पर किये गए हमले से भड़का है 24 घंटे में युक्रेन को बहुत नुकसान उठाना पड़ा है और इस बात का कबूल नामा खुद जलिंस्की ने सारवजनिक तोर पर किया है जलिंस्की ने कहाए कि इस नुकसान का जिम्मेदार नेटो संगठन है युक्रेन के बढ़ते हमले और नेटो की भागीदारी को देखते हुए रूस ने घोशना कर दी है कि नूकलियर प्रहार ही अब अन्तिम बिकल्प है बात जुलाई की रात को रूस के विध वन सकते है प्रहारों से युक्रेन की हर दिशा तहल उठी रूस की सेना ने युक्रेन के बड़े शेरों पर विजजाइलों और ड्रोन की बरसात कर दी पुतिन ने ये प्रतिशोद लिया है मकीव का के रूसी आर्म्स डिपो पर हमले के बाब युक्रेन की ड्रोन फोर्सेस ने दिन में रूस के मकीव का रॉकेट बेस की रैकी की और रात को इस पर जबरदस धमला किया युक्रेन ने रूस के रॉकेट को दाम पर एक बम गिराया और उसके बाद सिलसले वार थमाके शुरू हो गए विस्पोर्ट के बाद रॉकेट इलागे में दूर दूर तक ठैलने लगे अलग-अलग कैमरों में दर्ज रूस के रॉकेट गुदाम में विस्पोर्ट की ये तस्वीरे देखिए युक्रेन ने सिर्फ एक हमला नहीं किया मकीव का मेरूसी कबजेवाले एक ओयल दिपो को भी टार्गेट बनाया इस धमाके के बाद आग के विध्वनसक लप्टे भड़ा गुठी रूसी सेना के वाहनों को फ्यूल सप्लाई करने वाला डिपो घंटों तक धढ़कता रहा युक्रेन के इन दो बड़े प्रहारों के बाद रूस की सेना ने पूरे युक्रेन को देहला दिया रूस की फॉज फुल अक्षिन में आ गई रूस के कई शेरों पर एक साथ एरबॉन अटैक होने लगे पूरब से पस्चिम और उत्तर से दक्षर तक युक्रेन देहल उठा इस्टन फ्रंट लाइन से लेकर पॉलन के बॉर्डर तक रूस की सेना ने विधवन्स मचा दिया पीदे 24 घंटे में युक्रेन के कई शेहर बारुदी बारिश से ध्वस्त हो चुके हैं रूस ने सिर्फ इस्टन फ्रंट लाइन के शेहरों को ही निशाना नहीं बनाया बलकि पॉलन के बॉर्डर से सटे युक्रेन के पश्चिमी छोर पर बसे लवीव तक मिजालों की बारिश कर दी रूस ने लवीव शेहर पर मिजालों की बारिश शुरू कर दी रूस के मिजायल हमले में चार लोगों की माथ हो गई और 34 लोग जख्मी हो गए रूसी मिजायलों के टुकड़े रिहाशी इलाकों में भी गेरे और कई अपार्टमिन्ट शतिक रस्त हो गए युक्रेणी फोर्सस को लवीव शेहर में बड़े पैमाने पर रेस्क्यो ऑपरेशन चलाने पड़े राश्टपती जलेंज्की ने रूसी मिजायलों से हुए विनाश की तस्वीरे जारी की इन तस्वीरों में शेहर की कई इमारते तबाह नजर आ रही है लवीव शेहर का बड़ा हिस्सा खंडहर जैसा दिखाई दे रहा है लवीव शेहर को रूस ने इस दी टार्गेट बनाया क्योंकि यहां युक्रेण के हत्यार गोदाम है नेटों से मिले हत्यार युक्रेण ने इस्टन फ्रंट लाइन से दूर रखे हैं इन ही हत्यारों से रूस के सेने ठेकानों पर हमले किये जा रहे हैं रूस ने लवीव में युक्रेण के हत्यार गोदामों को निशाना बनाया है रूस के ब्लाक सीफ लीड ने युक्रेण के अलग-अलग शेहरों पर कैलिबर क्रूज मिजालों के बारिश शुरू कर दी रूस की कैलिबर क्रूज मिजालों का टार्गेट खार की भी बना ब्लाक सी फ्लीट से दागी गई एक मिजाल खार की शेत्र के प्रोवो माइसकी में गिरी ये मिजाल दो हाई राइस इमारतों के बीच पार्किंग में गिरी जिससे कई कार तबाह हो गई और जमीन में एक बड़ा कड़ा हो गया इस मिजाल हमले में नौ लोगों के जखमी होने की खबर है मकीवका पर हमला करने के बाद युक्रेन को भारी नुकसान उठाना पड़ा है रूस की एर फोर्स ने इस्टन फ्रंट लाइन पर भारी तबाही मचाई है ये तस्वीरे रूस के एर बॉर्न फोर्स ने जारी की है रूस के SU-25 फाइटर्स ने इस्टन फ्रंट लाइन पर युक्रेन के कई सेने ठेकानों पर भारी बंबारी की रूस के जेट्स ने FAP 500 गाइड़ेट बंस से युक्रेनी ठेकानों पर हमला किया विमानों की गुजरते ही एक के बादे कई बड़े धमाके हुए और पूरा इलागा धुआ धुआ हो गया इस्टन फ्रंट लाइन के कई बोर्चों पर रूस ने 24 खंटे में युक्रेन को भारी नुक्सान पहुचाया है युक्रेन की रूटीन गश्ट को ट्रैक करने के बाद रूस ने इलाके में माइन्ट्स बिचा दी और इसके बाद युक्रेन के सैन य वाहन इनकी चपेट में आने से नश्ट हो गए रूस की ट्रोन फोर्सेज ने एंतो नोवस की ब्रिज की नस्दीक युक्रेणी फोर्ज की एक चौकी को अड़ा दिया इसके बाद दूसरे धमाके में युक्रेणी सेना के लिए सामरिक तोर पर एहम पुल का बड़ा हिस्सा ध्वस्त कर दिया काउंटर ओफेंसिव ओपरेशन युक्रेणी ने इसलिए शुरू किया था ताकि रूस को बड़ा नुक्सान हो लेकिन रूस की रिपोर्ट के आखले बताते हैं कि युक्रेणी को भारी नुक्सान उठाना पड़ा है जनेश पीपल रिपबलिक के प्रमुक के रिपोर्ट में दावा ये कि युक्रेणी के काउंटर ओफेंसिव से रूसी मोर्चों को ज्यादा नुक्सान नहीं हुआ रिपोर्ट में दावा किया गया है कि काउंटर ओफेंसिव में यूकरेन को बड़ी तादाद में अपने सैनिक खोने पड़े और नेटो से मिले हत्यारों का असी फीजदी जखीरा थ्वस्त हो गया काउंटर ओफेंसिव में यूकरेन को हुए नुकसान का ठीकरा जेलेंसकी नेटो के सिर्फ बोड़ दिया है जेलेंसकी ने कहा है कि नेटो ने हत्यार पहुंचाने में देरी की इसकी वज़े से रूस को किले बंदी और माइंस बिचाने का मौका मिला युक्रेन का काउंटर ओफेंसिव इससे बहुत धीमा हो गया इसकी वज़े से काउंटर ओफेंसिव में युक्रेन को भारी नुकसान भी उठाना पड़ा है काउंटर ओफेंसिव में हुए नुकसान से युक्रेन की सेना पर नेटों का दबाव भी है और इसलिए रूस के रिहाईशी लागों पर हमले किये जा रहे हैं रूस भी युक्रेन के वार का जवाब बड़े पलट वार से दे रहा है लेकिन अब साफ कह दिया गया है कि एटमी धमा का ही अंतिम विकलत है ये टाक्टिकल न्यूक्लियर हमले का विनाशक संकेत है और आशंका बढ़ रही है कि युद्ध कभी भी परमाणु युद्ध में बदल सकता है रूस युक्रेन के बीच बने बारुदी हालात में न्यूक्लियर तबाही टालने के लिए आईए ये ने जैपुरीजिया प्लांट को बचाने का इंतजाम कर लिया है लेकिन सरवनाश के आशंका टालने का इंतजाम कोई नहीं कर पाया आपको जानकर हैरानी होगी कि एक बार फिर न्यूक्लियर प्लांट के जरिये आटमी विनाश की तयारी हो रही है और इस तयारी का मुख्य किरदार है युक्रेन जिसे मदद अमेरिका से भी मिल सकती है ऐसा क्यूं और न्यूक्लियर तबाही की वो तारीख क्या है देखिए इस रिपॉर्ट में आईए ये ने वार जोन में खड़े जैबुरीजियर न्यूक्लियर प्लांट से होने वाला फिनाश तो टाल दिया लेकिन सर्वनाश की आशंका नहीं डाल सका एपिसेंटर यही जैबुरीजियर न्यूक्लियर पावा प्लांट है आपने बिल्कुल सही सुना बात जुलाई को जेबरीजिय न्यूक्लिय ब्लांट के तबाह होने की आशंका से जिस तरक के अठकले लगाई जा रही थी उन पर विराम तो लग गिया लेकिन एक नया विनाशकारी माहौल तयार हो गया ये माहौल है 11 जुलाई से पहले न्यूक्लियर तबाही का और इस तरक का माहौल बनाने के लिए जिम्मेदार है नेटों के अंदर की हलचन यानि रूस के खिलाब आक्शन में नेटों के बिगड़े संतुलन को फिर से बनाने के लिए न्यूक्लियर ट्रिगर दब सकता है फिर जेड न्पीपी एपिसेंटर तबाही न्यूक्लियर अब तक की हालात में रूस ने जेबरीजिया न्यूक्लियर पावाप्लांट को टारगेट करने पर यूगरेन का खेराव किया था जिसमें दावा था कि 5 जुलाई को ही मेजाईल या ड्रोन से पावाप्लांट पर हमला हो सकता है लेकिन 5 जुलाई की तारीक टलते ही ये आशंका भी टल गई पर अब दावाहे कि जेबरीजिया न्यूक्लियर प्लांट से न्यूक्लियर विनाश की बुनियाद रखने की रणीती तयाग है जिसमें अमेरिका भी शामिल है और रणीती ये है कि 11 जुलाई से पहले तबाही मचाई जाए सिफ्रोजिया न्यूक्लियर प्लांट की तबाही को लेकर तयारी नेटों ने नहीं की है बलकि बारूदी आक्शन यूक्रेन और अमेरिका की तरफ से दिख रहा है खबर है कि जेडन पीपी की तबाही का मकसद तूटते नेटों को फिर से एक जुट करना है ताकि मदद के नाम पर हत्यारों के साथ साथ सेना भी साजा हो सके लेकिन सवाल सर्वनाश के लिए तै हुई तारीख 11 जुलाई पर है आखिर 11 जुलाई के पहले ही न्यूक्लिय प्लांट के तबाह होने की आशंका क्यों है इस सवाल के जवाब कुछ पिंदूओं में मिल रहे है तरसक 11 और 12 जुलाई को नेटों की सालाना बैठक है लिथवानिय में होने वाली बैठक में युक्रेन युद्ध मुख्यों मुद्दा होगा इसमें कई नेटों देश युक्रेन को हत्यार देने से मना कर सकते हैं वहीं जेलन्सकी ने नेटों के रुख पर सेन्य कमांडर के साथ गुप्त बैठक कर ली है आपने बिल्कुल सही सुना रिस्डेंट जेलेंस्की ने कमांडर इंचीफ आफ स्टाफ के साथ बैठक की है और इस बैठक का एजिंडा न्यूक्लिय प्लांट की सुरक्षा के साथ साथ गोला बारूर का उत्पादन बढ़ाना था मतलब साफ है कि नेटों के रुख में बदलाब को भाप लिया गया है जिससे पहली जैसी स्थिति में पहुचाने के लिए एक विनाशकारी धमाके की जरूरत है जिसका खुलासा एक रूसी सांसत में भी किया है रूस के सांसत लियोनिद स्लटस्की के मताबिक जैलेंस की नेटों के शिकर सम्मिलन से पहले जिट एन पीपी को तबाह करने के साथ रूस पर आरोप लगाने की तैयारी कर रहा है ताकि नेटों भी इस जंग में शामिल हो जाए लेकिन ये संभव है कि अमेरिका के साथ मिलकर रणितिक आक्शन से और युक्रेन को अमेरिका के साथ मिलना तकरीब बनता है ऐसा इसलिए क्योंकि इस अक्शन से नेटों की फूट खत्म करना और North Atlantic Treaty Organization का नेत्रक्त अपने हाथ में रखना अमेरिका के लिए आसान होगा अब सवाल नेटों में तूट पर है क्या ये सच है जवाब भी देखिए जेमरी ने युक्रेन को टैंक की सप्लाई फिलाल रोकती है फ्रांस ने भी युक्रेन को सप्लाई पैकेज की समीक्षा शुरू कर दी है युक्रेन को और हत्यार देने के पक्षमे नहीं है नेटों की बैठक में हंगरी हत्यार आपूर्ती के खिलाव मददान भी करेगा इसके अलाबा तुर्किये भी संभवता युक्रेन को हत्यार देने पर नाराज की दर्ज करने वाला है यानि 31 देशों के जिस संगठन में युक्रेन एंट्री के लिए बेसबर हो रहा है वो युक्रेन को दी जा रहा ही मदद पर ही तूट रहा है और इस तूट से बचने का रास्ता है तो वो इसके आरोप रूस पर कैसे मड़ेगा जबकि हकीकत यह है कि न्यूक्लियर पार प्लांट की सुरक्षा खुद रूसी सेना कर रही है क्या अमेरिका और युक्रेन आरोप लगाएंगे और पूरी दुनिया इसे सचमान बैठेगी या फिर इस रणनीती में International Atomic Energy Agency की भी कोई भूमिका होगी ZNPP से मचने वाली तबाही को लेकर किसी भी भूमिका से इंकार नहीं किया जा सकता इसलिए IAEA ने भले ही जबरीजिया न्यूक्लियर प्लांट में किसी भी तरह के वेस्पोटक ना होने का दावा किया है लेकिन एक दर्वाजा आरोब लगाने के लिए खुला रखा गया है जिसमें कहा गया है कि कुछ क्षेत्र IAEA की पहुँच से अब भी दूर है जहां रूस के वेस्पोटक होने का दावा अभी से ही होने लगा है ये दो तस्वीरे सैटलाइट से ली गई है जिसमें पहली तस्वीर में छट पूरी तरह क्लीन दिखाई गई है लेकिन दावाहे की पांच जुलाई को ली गई तस्वीर में चौथी युनिट की छट पर कुछ सामान रखा हुआ देखा गया है अलकि सच क्या है इस पर अभी कोई दावा नहीं है लेकिन खबर सच है तो रूस पर जेबरीजिया न्यूकलिय ब्लान की दवाही का आरोप मढने की तयारी पहले ही हो चुकी है इसलिए रूस भी सतर्क है ताकि 1986 की चेर्नोबिल जैसी घटना से ना सिर्फ बचा जा सके बलकि दुनिया के सामने न्यूकलिय विलन बनने से भी बचाब हो सके और आगे बढ़ने से पहले इस वक्ती बड़ी खबर आपको बता दें तवरिया इलाके में रूस पर बड़ा अटाक हुआ है रूसी सैनिको को पीछे धकेलने का दावा किया गया है यूकरेन ने किया है ये बहुत बड़ा दावा रूस की दो कमपनी के सैनिको की मौत होने का दावा भी किया जा रहा है हमले में रूसकी 25 यूनिट्स को तबाह किया है युक्रेन ने 12 जुलाई यानि तबाही की तारीख 12 जुलाई को ये तैह हो जाएगा कि दुनिया कितने बड़े खत्रे में घिर चुकी है क्योंकि अगर नेटो ने तैह ब्लूप्रिंट के मुताबिक रूस पर आक्शन लिया तो पुतिन दस कदम आगे जाकर परमाणू हमला कर सकते हैं और निशाना होगा ब्रिटिन इतना ही नहीं रूस ने पांच लाख लड़ाकों की फोर्स तैयार की है जो यूक्रेन में भारी तबाही मुचाने के इंतजार में है यानि नेटो का बिनाशकारी आक्शन पर पुतिन इतना जबरदस्त पलटवार कर सकते हैं जिसमें यूक्रेन और ब्रिटिन में एक साथ आटमी जलजला आ सकता है जिसमें लाखों लोगों की जान भी जा सकती है 12 जुलाई यानि कयामत का दिन 12 जुलाई यानि आटमी हमले का दिन 12 जुलाई यानि तीसरे विश्व युद्ध का आगास 12 जुलाई की राज जैसे ही 12 बचेंगे वैसे ही दुनिया पर कयामत आ सकती है और इसकी शिर्वाद रिटन से हो सकती है योगि रूश ने इतनी सबर्दस तयारी कर ली है कि वो एक एक करके उन तमाम शेहरों को निशाना बनाएगा जहां सबसे ज्यादा तबाही हो हिरोशिमा नागा साकी से भी ज्यादा पहले रूस के टार्गेट मर ब्रिटन के कौन से शहर है वो देख लीजिए और वहां अगर परमाणू हमला होता है तो कितने लोगों के मारे जाने की आशंका है लंदन 60 लाग लोग मारे जा सकते हैं फर्मिंग 23 लाग लोग मारे जा सकते हैं मैंचेस्टर में 24 लाग की जिंदगी पर संकट आ जाएगा वहीं लीट्स में 18 लाग और ग्लास्गो में 13 लाग लोगों की मौथ हो सकती हैं इतना ही नहीं दूस के टार्गेट पर ब्रिटन के ज्यादा अबादी वाले दूसरे शहर भी होंगे इसके अलावा 23 आरेएफ बेस, 14 युएस एफ बेस, 10 रेडार स्टेशन, 8 मिलिटरी कमार्ड सेंटर, 13 रॉयल नेवी बेस इन पर भी रूस मिजाइल अटेक करके उन्हें तहस नहस कर सकता लेकिन ये सब कुछ तै होगा नेटो के अक्शन से, अगर 11 बारा जुलाई को लिथवानिया में नेटो की मीटिंग में रूस पर हमले को हरी जंडी मिलती है तो रूस जरूर अटाक कर सकता है, हो सकता है कि वो नेटो देशों को हमला करने का बक्त ही न दे, उससे पहले ही ब्रिटिन में आट्मी अटाक करके अपनी ताकत की नुमाईश कर दे बात यही खत्त नहीं होती, रूस एक साथ दो मोर्चों पर अटाक करेगा, जेपुरीजिया में ब्लास्ट करेगा, दूसरी तरफ युक्रेन को दहलाएगा, दूसरी तरफ युरोप में उसका सबसे मददगार देश भृटिन में तबाही मचाएगा वैसे भी जलन्सकी ने दो दिन पहले इस खत्रे से आगाह कर दिया था, कि रूस जेपुरीजिया न्यूक्लिय पावब प्लांट को धबाका करके उडाना चाता है, जिससे प्लांट में लगे छे रेडियो आक्टिव रियाक्टर उड़ जाएं और वैसा ही कहर बर्पे जै अगर रूस जंग हारने लगेगा तो पुतिन टाक्टिकल आटमी विपन निकाल देंगे लेकिन बात अब आगे बढ़ चुकी रूस को तीन तरफ से खत्रा है पहला खत्रा नेटो पॉसको पर अटाक कर सकता है दूसरा खत्रा युक्रेन क्रीमिया पर अटाक कर सकता है दीसरा खत्रा प्रेगोजिन जैसे विद्रों से रह युद्ध का खत्रा साहिर है ऐसे में पुतिन भी खामोश नहीं बैटने वाले उन्होंने भी तयारी कर ली है जहां एटमी हमले के लिए न्यूक्लियर वारहेड लगी मिसाइल अलर्ट मोर्ड में रखी जाएंगी दूसरी तरफ पाच लाख अतरिक्ट सैनिकों की भरती करके युद्ध में जोंक दिया जाएगा और तीसरी तयारी रूस में की जाएगी जहां पॉलिस फोर्स और कमांडो फोर्स को वित्रों से निबटने के लिए आई-टेक वेपन से लैस किया जा रहा है फेडरेशन ऑफ अमेरिकन साइंटिस के मुताबिक रूस में ही पंदरा नूकलियर बेस है जहां लॉंग ड्रेंज मिसाइल तैनाथ है जो आसानी से बिटन में हमला करके हिरोशिमा नादा साकी से तीन गुना जादा तबाही मचा सकी स्टॉक होम इंटरनाशनल पीस रिसर्ट इंस्ट्यूट यानि सीरी के मुताबिक रूस के पास 5889 नूकलियर वेपन है जो दुनिया में सबसे ज्यादा है जिसमें से खरीब 1600 आटमी वेपन बेलिस्टिक मिसाइल पर लगाए हुए है और करीब 2800 आटमी वेपन स्टोरिज कंडिशन में हैं जिसमें से कुछ बेलरूस को भी दिये गए हैं यानि रूस अपने आटमी बेस के अलावा बेलरूस से भी परमाडू हमला कर सकता है बेलरूस की जबीन से रूस नेटो देशों पर हमला इसलिए भी कर सकता है क्योंकि नेटो के टार्गेट पर बेलरूस भी है बेलरूस ने खत्रा जताया है कि ऐसा कोई भी दिन नहीं जाता जब नेटो बेलरूस की हवाई सीमा तक गेर डिल ना करे जिसमें B2 बॉमपर के अलावा F-16 पाइटर जेट्स भी शामिल होते हैं इसके अलावा नेटो प्लाक्सी से लेकर बाल्टिक तक निपलॉइमेंट टेजी से बढ़ा रहा है अब सवाल उठ रहा है आखिर नेटो की इतनी तयारी किस लिए है जाहिर है इसका खुलासा 11-12 जुलाई को लिथुआनिया में होने जा रही नेटो की मीटिंग के बाद हो जाएगा जिसमें 400 पन्नों में खैद खोफिया ब्ल्यूपरिंट सामने आएगा अगर रूस के खिलाब जंग का एलान हुआ तो इतना तय है कि रूस तबाही का दर्वाजा खोल देगा क्योंकि रूस के पास पोल्ड वार का डॉसियर अभी भी मौजूद है जिसमें उसने ब्रिटन की 106 लोकेशन टार्गेट की हुई थी जहां जहां उसे एटमी अटैक करना था अगर रूस ने उसी दोजियर के मताबिक आक्शन लिया तो ब्रिटन की पर्मादी बोई नहीं रोक सकता यूरो रिपोर्ट टीवी नाइन भारवड़ और आगे बढ़ने से पहले इस वक्ती बड़ी खबर नीपर में रूसी फोर्स का जोड़दार अटैक बोट्स में सवार सेलिकों ने की फाइरिक यूक्रेनी ठिकाने को टागेट किया गया रूसी हमले में भारी नुकसान की खबर भी सामया आस्मान में बड़े टकराव की आहट सुनाई दे रही है दुनिया के दो सूपर पावर बार बार आस्मान में एक दूसरे को चुनौती दे रहे हैं बार बार एक दूसरे से टकरा रहे हैं क्या ये टकराव किसी बड़े महायुद का सिगनल है अमेरिका और रूस आसमान में एक बार फिर आमने सामने आ गए तो टेंशन बढ़ गई उधर नेटो से नाई भी उक्रेन की ताकत बन कर जंग के मैदान में उतरने की तयारी कर रही है यह सब कुछ ऐसे समय में हो रहा है जब रूस और नेटों की बीश तनाव अपने चरम पर पहुँश किया है तो क्या यह अरप में एट्मी सनाटा चाने वाला है? क्या सूपर पावर आसमानी धमाका करने वाला है? क्या अमेरिका और रूस के बीच होने वाला है फीशन युद्ध? आसमान में दो सूपर पावर की यो हो रही है बार बार टकर? क्या नेडो सम्मेट के बाद क्रेमलिन पर होगा अटैक? अनाव कर रहा है तकराव दिख रहा है दो सूपर पावर एक दूसरे की ताकत को पॉल रहे है रूस और अमेरिका के बीच एक बार फिर आसमानी भिलत दूसरे के बार आसमानी भिलत अमेरिकी एर फोर्स ने ये वीडियो जारी किया रूसी स्यू थर्टिफाइव लड़ा को विमान और अमेरिकी MQ-9 गोन बिलकुल आमने सामने आ गए अमेरिकी एर फोर्स ने अरोब लगाया कि रूसी लड़ाकु विमान स्यू थर्टिफाइव ने सीरिया में उसके मिलिटरी ट्रोन MQ-9 को अन्प्रोफेशनल तरीके से रोगा अमेरिका ने रूस पर अपने ट्रोन को परिशान करने का अरोब लगाया और रूसी लड़ाकु विमान के बिलकुल आमने सामने हुई भिलन का वीडियो जारी कर सबूत भी पेश किया अमेरिकी वायू सेना ने कहा कि रूसी लड़ाकु विमानों ने पुद्वार को सीरिया के आर्समान में अमेरिकी ट्रोन विमानों के करीब खतरनात तरीके से उड़ान भरी अमेरिका ने कहा कि उसके MQ-9 रीपर ड्रोन को रूसी लड़ाकू विमान से पचने के लिए युद्धा भ्यास पर मजबूर होना पड़ा अमेरिकी एरफोर्स के दावे के मताविक उसके 3 MQ-9 रीपर ड्रोन पर लगे कैमरों में रूसी फाइटर जेट का उकसाने वाला अक्शन कैथ हो गया दावे के मताविक रूसी SU-35 जेट ने अमेरिकी ड्रोन के रास्ते में पैराशूट फ्लेयर्स गिरा है एक रूसी जेट ने ड्रोन के सामने अपने आफ्टर बर्नर का भी इस्तवाल किया US जनरल ने रन इन को गैर पेशेवर तरीका बताते हुए उससे रोकने के लिए कहा अमेरिकी वायूसेना ने सीरिया के आस्वान में हुई इस हवाई भिलन का जो वीडियो जारी किया है वो पाद जुलाई का है लेकिन रूस और अमेरिका के बीच आस्वान में ये कोई पहली टकर नहीं है दोनों देशों के बीच आल के दिनों में आस्वान में टकराव के हालाथ बंते रहे है टेस माई को भी अमेरिकी एयोपोस के बॉंबर्स की रूसी जेट विमानों के साथ आस्मान में भुलंध हुई थी आल्टिक के आस्मान में रूसी जेट और अमेरिकी बॉंबर बिलकुल आमने सामने आ गए थी इससे पहले रूस और अमेरिका के बीच आस्मान में टक्राब के हालात 14 माई को भी बन गए थी जब अमेरिकी फाइटर जेट्स ने अलास्का के बास अंतराश्ट्री या हवाई क्षेत्र में उड़ान भर रहे छे रूसी विमानों को रोक दिया था आर्च में भी अमेरिका और रूस के बीच आस्मानी भिड़न्त होई थी काला सागर के आस्मान में एक रूसी जेट और अमेरिकी ड्रोन आमने सामने आ गए थी दोनों देशों के बीच तनाव दिनों दिन बढ़ता जा रहा है गुधवार को ही रूस के आटमी बॉंबर अलासका पहुँचे थी इसके बाद गुरुवार को फोतिन के आटमी बॉंबर आक्टिक में गश्ट के लिए पहुची रूसी वायू सेना के उत्तरी बेले के पंटुपवी रोधी विबान दियू वान फोटिटू ने आक्टिक में उडान भरी इस दोरान दियू वान फोटिटू चालक दलने करी 9 घंटे से ज्यादा समय तक आस्मान में गश्ट की तो क्या ये सब नेटो सेनाओ के अगले बारूती कदम का करारा जवाब देने की पोतिन की तैयारी है क्या 11 और 12 चुलाई को नेटो की मीटिंग खत्म होने के बाद क्रेमलिन पर हमले की तैयारी हो रही है क्या रूस पर बड़े हमले से पहले अमेरिका जैसे देश आस्मान में रूस की ताकत को परक रहे है ये सवाल इसलिए उठ रहे है क्योंकि मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक लिथवानिया की बैठक के बाद नेटो सेनाओ युक्रेन लोतरने की तैयारी कर रही है मतलब आस्मान से लेकर समी और समंदर तक वार का नया चैप्टर जल्द शुरू हो सकता है प्योरो रिपोर्ट टीवी नाइट अलगा जिस ब्लाक सी से रूस युक्रेन की जंक शुरू हुई थी उसी ब्लाक सी में फिर से बारुदी बवंडर आ सकता है क्योंकि रूस युक्रेन पर बड़े हमले की तैयारी में जुटा है ब्लाक सी के रास्ते ऑपरेशन डाक को अंजाम देने के लिए रूस ने ऐसी फ्लीट मैदान में उतारी है जिसके हमले से युक्रेन के कई शहर तहस नहस हो सकते है रूस का ओपरेशन डार्क फेल होगा नेटो सर्विलार्स लाक सी में फिर छिडेगी जंग अब सरिंदर करेगा युक्रे नाला सागर फिर से धदकने जा रहा है लाक सी में फिर से बारूदी बवंडर आने वाला है क्योंकि रूस एक बड़े हमले के तयारी कर रहा है जिसमें वो कुप चुप तरीके से अपने तमाम वार्शिप को डार्क पेंट से रंग रहा है जिससे युक्रेन के ड्रोन को धोखा दिया जा सके इतना ही नहीं नेटो और युक्रेन के सर्विलांस भी ये पता लगाने में नागाम हो जाए कि कौन सा शिप है कितना बड़ा है और उस पर कौन कौन से हत्यार तैना थे दरसल वार्शिप के दोरो तरफ डार्क पेंट करना रूस का एक छलावा है जिसके जरिये वो युक्रेन को जासा देना चाहता है जिससे सारे वार्शिप एक जसे दिखाई दे डार्क पेंट कर नेटो सर्विलांस के जरीए जब तक ये पता लगा पाएगा कि कौन सा शिप कहां जा रहा है इतने में रूस बड़ा अटैक करके यूखरेन को दहला सकता है आपको दो तस्वीरे दिखाते हैं पहली तस्वीर इसी साल 26 जन्वरी की है जब ब्लैक सी में मौझूद एड्मिरल एसन शिप पर पेंट नहीं किया गया था वो सफेद रंग में दिख रहा था दूसरी तस्वीर 22 जून की है जिसमें डार्क पेंट से रंगा हुआ अड्मिरल एसन शिप दिखाई दे रहा है प्लैनेट लैब ने सैटलाइट इमेज जारी की है जिसमें सिवस्तो पोल पर अड्मिरल एसन वर्शिप डार्क पेंट में खड़ा दिख रहा है इसके अलावा तीन और शिप नजर आ रहे हैं जिन पर हाल ही में पेंट किया गया है प्लैनेट लैब का दावा है कि चारो शिप पर क्रूज बिजाइल तैनाथ हैं जिन पर भी डार्क पेंट लगाया गया है जिन शिप पर डार्क पेंट किया गया है उनके नाम है चारो शिप में से दो कॉर्वेट सिरीज के शिप हैं और दो फ्रिगेट हैं चारो ही शिप पर कैलिबर सिरीज की मिज़ाइल तैनात हैं जो युक्रेन के किसी भी इलाके में तबाही मचाने में सक्षम है दरसल रूस का मंसूबा है कि जिस वक्त वार्शिप से युक्रेन पर मिज़ाइल दागी जाएं तो उस वक्त शिप की जानकारी दुश्मन को नहीं होनी चाहिए जो कि डार्क पेंट करने से ना तो लो और्बिट सैटलाइट के पकड़ में आपाएंगे और ना ही आर्टिफिशल इंटेलिजेंस से लैस्ट ड्रोन टार्गेट को भाब पाएंगे ऐसे में रूस को बड़ा अटैक करने का मौका मिल जाएगा इसके लिए सिवेस्टो पोल पोर्ट पर ये काम किया जा रहा है रूस ये भी नहीं चाहता कि जो मॉस्क्वा और मकरोफ शिप के साथ हुआ वो बाकिश शिप के साथ हो रूस का दावा है कि दोनों ही शिप में ड्रोन अटैक किया गया था जिसमें मॉस्क्वा फ्रिगेट दूप गया था जबकि मकरोफ शिप रिपेर होने के बाद दोबारा एक्शन के लिए तयान है यानि अब रूस डार्क शिप फ्लीट के सहारे बड़ा हमला करने का प्लैन बना चुका है जिससे फ्लैक सी में फिर से जंगी तूफा ना सकता है यूरो रिपोर्ट टीवी नाइन भारत बर्ष वागनर चीफ प्रगुजिन इस वक्क कहा है ये किसी को नहीं मालूम है खबरे हैं कि प्रगुजिन इस समय रूस में है आप ये सुनकर हैरान हो रहे होंगे क्योंकि अभी तक प्रगुजिन के बारे में कहा ये जा रहा था कि वो बेलारूस पे है और वहां से कीफ के लिए रवाना होकर वागनर आर्मी बड़ा अटाक करने वाली है लेकिन प्रगुजिन को लेकर लगातार नई खबरे सामने आ रही है रूस में प्रगुजिन के टॉप सीक्रिट बंकर में कैमरा पहुंचा रोशन फोस ने प्रगुजिन के घर की तलाशी ली आखिर प्रगुजिन को लेकर पुतिन का प्लान क्या है और पुतिन उनका क्या करना चाहते हैं इसे लेकर कई तरह की खयास भी लगाए जा रहे हैं यह उसी वागनर चीफ के घर की तलाशी का वीडियो है जिसने हाल ही में पुतिन के खिलाब सबसे बड़ा विद्रोश शुरू किया था जी हाँ, दावा किया जा रहा है कि यह वागनर चीफ प्रिगुजिन के घर की तरस्वीरे हैं जहां रोशन स्पेशल फोर्स घर की एक एक चीज की तलाशी ले रही है प्रिगुजिन के टॉप सीक्रिट बंकर में कैमरा पहंचा हुआ है तलाशी चल रही है, पुतिन की फोर्स घर के चपपे-चपपे को चाण रही है एक-एक चीज खंगाल रही है दावा किया जा रहा है कि रशन स्पेचल फोस ने ये रेड प्रिगोजिन के सेंट पीडर्सबर्ग में धित घर में की जहां कई हत्यारों के अलावा भारी मात्रा में सोने के बिसकेट और कई तरह के विक भी मिले इस वीडियो और तस्वीरों को देखकर ये सवाल उठना लास्वी है कि क्या प्रिगोजिन के घर में रेड पोतिन के इशारे पर की गई क्या पोतिन फागी प्रिगोजिन से बदला ले रहे है या फिर ये कारवाई नेटों को चक्मा देने की पोतिन की रण नहीं थी सवाल ये भी है कि रूस की निजी सेना वैगनार ग्रुप के प्रमुख पर किसकी नजर है इस वक्त वैगनार चीफ प्रिगोजिन कहा है इसे लेकर बेलरूस के राष्टपती लुकाशेंको ने प्रिगोजिन के बारे में बड़ा दावा किया धुरुवार को लुकाशेंको ने कहा कि प्रिगोजिन सेन्ट पीटर्सबर्ग में है और वैगनार सेना के शिवर में है वही मीडिया रिपोर्स में दावे किये गए कि सेन्ट पीटर्सबर्ग से प्रिगोजिन सीक्रेट तरीके से मौस्को जा रहे है वहाँ उनके पोतिन से मिलने की उमीद है आखिर इस मुलाकात का मतलब क्या है? क्या प्रिगोजिन पोतिन के साथ समझोता करने जा रहे हैं? या फिर उनका रूस वापस जाना किसी नए ओपरेशन की तयारी है? अटकले ये भी लगाई जा रही हैं कि प्रिगोजिन के वापस रूस जाने और पोतिन के साथ सीग्रिट मुलाकात का बड़ा मतलब कुछ मीडिया रिबोट्स में भी ये दावे किये गए हैं कि प्रिगोजिन के जरिये पोतिन फीव पर बड़ा हमला करवाना चाते हैं या फिर बेलरूस के पड़ोसी देशों में बड़ा ओपरेशन शुरू करना चाते हैं पिछले हफ़ते बेलरूस के राज्टपती लुकाशेंको ने कहा था कि प्रिगोजिन बेलरूस में फिर गुरूवार को उनोंने कहा कि प्रिगोजिन सेंट पीटर्सबर्ग में और वहाँ से बॉसको जा सकते हैं लुकाशेंको के इन बयानों से एक बात साफ है कि वैगनार चीफ बेलरूस में नहीं वो रूस में है और प्रिगोजिन को लेकर जल भी बड़ा खुलासा हो सकता है बोदिन के खिलाफ प्रिगोजिन के पगावत के बाद लुकाशेंको ने 24 जून को एक समझोदा कराने में एहम भूमी का निभाई थी जिसमें प्रिगोजिन और वैगनार सैनिको के लिए सुरक्षा का वादा भी किया गया था फिलाल प्रिगोजिन की सही लोकेशन के बारे में किसी को जानकारी नहीं बोदिन के तक ता पलट की कोशिश करने वाले प्रिगोसिन के गायब होने से कई तरह के कयास लगाए जा रहे हैं एरो रिपोर्ट टीवी नाइन भारत अश्ट कुद्रत के क्रोध से चीन का बुरा हाल है चीन के लिए जुलाय आपदा लेकर आई है चीन में इस वक्त प्राकृतिक आपदाओं के चलते लाखों लोगों की जान मुसीबत में फसीड़ी है कहीं भारी बारिश के चलते बार में 36 से ज्यादा शेह डूब गए हैं तो कहीं बढ़ते तापमान के चलते चीन के लोगों का हाल बेहाल है देखे चीन पर चाई संकट की ये रिपॉर्ट चीन में कुदरत की मार्ज से वेनाश बादलों से बरस रही है बरबादी खत्रे में लाखों जान चीन में द्राहिमा मध्य चीन के सिच्चुआन परांथ में बादल बरबादी बनकर बरस रहे भारी पारिश के बादा हाई बार्ट से एक इमारत धारा के साथ बेह गए सिच्चुआन परांथ का बड़ा क्षेत्र बार्ड के पानी में डूबा हुआ है लाखों कार, मकान, पारिश के पानी में जल्मक नहीं चीन के बड़े इलाके में भारी बरसात हो रही है सडके और शेहर जील जैसे नजर आ रहे है चीन में अब तक 15 लोगों की मौत की खबर है 36 शेहर बुरी तर अब बार्ड की चपेट में लोगों को खत्रे वाले इलाकों से बाहर निकाला जा रहा है चीनी अधिकारियों ने जुलाई महिने में कई प्राक्रतिक आपताओं की चेतावनी जारी की चीन की समचार एजेंसी शिन्हुआ की रिपोर्ट है कि कुछ हिस्सों में भारी बारिश के कारण लाखों लोग प्रभावित हो चुके दक्षिन पश्चिमी प्रांथ सिच्छुआन में बार के कारण 85,000 से अधिक लोगों को निकाल कर सुरक्षि दिस्थानों पर पहुँचाया गया है उत्तर पश्चिमी चीन के शांक्सी प्रांथ में पिछले 50 साल में सबसे ज्यादा बारिश दर्च की गई है मुसले धार बारिश के दोरान घर और सडके शती ग्रस्थ हो गई विशले सप्ता हुनान प्रांथ में बार की मार से 2000 से ज्यादा घर शती ग्रस्थ हो गए थी हुनान में पानी से भरी सडक पर बैती कार नजर आ रही थी ग्लोबल टाइम्स की रिपोर्ट के मताबिक चीन दोरी आपता का सामना कर रहा है सेंट्रल और साउथ वेस्ट चीन में भारी बारिश हो रही है चीन के कुछ हिस्सों में गर्मी ने 60 साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया है चिलचिलाती धूप के चलते सैगडों लोग जान लेवा लूग की चपेट में आ चुके वैग्यानिकों की मताबिक ग्लोबल वामिंग की वज़े से चीन पर दोरी आपता आई दुनिया का सबसे बड़ा प्रदूशन फैलाने वाला देश चीन है दुनिया की कार्बन डायोकसाइड का एक तिहाई हिस्सा चीन से निकलता है ग्लोबल वामिंग बढ़ाने में चीन की सबसे बड़ी भागिदारी धर्ती का बढ़ता तापमान चीन के लिए दोहरी मुसीबत लेकर आया है यूरो रिपोर्ट टीवी नाइन भार्म